दिशाविहीन सरकार का सोचविहीन प्रतिनिधियों की भीड़ है, इसलिए बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करिए कि कोई सार्थक बात करने वाला जमात है। और विकल्प का झलक 24 में भी मिलेगा, जब प्रधानमंत्री को बिहार की जनता जैसे 14 और 19 में प्रचंड बहुमत के साथ दिल्ली में बैठाई, फिर 24 में बैठाई और 25 में पुनः भाजपा की सरकार का यहाँ पर गठन होने जा रहा है।
नमस्कार, मेरा नाम उत्कर्ष है, आप Live Cities देखना शुरू कर चुके हैं। देखिए, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah आज बिहार दौरे पर हैं और आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं कि ये Patna का Bapu Sabhagar है, जहां पर Amit Shah पहुंचने वाले हैं। दोपहर साढ़े तीन बजे जो है कार्यक्रम वो शुरू होने वाला है और उससे पहले किस तरीके की सुरक्षा है आपको तमाम तस्वीरें दिखा रहे हैं। Bapu Sabhagar में जो अभी है वीवीआईपी मूवमेंट के तहत तमाम गेटों को बंद कर दिया गया है, क्योंकि अंदर जाने की अनुमति फ़िलहाल नहीं है। लेकिन आपको तमाम तस्वीरें दिखा रहे हैं कि बाहर से किस तरीके से पोस्टरों से पाटा गया है राजधानी Patna को। आप देख सकते हैं, Patna के अलावा गांधी मैदान की आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से गांधी मैदान के जो चौराहे हैं वहाँ पर किस तरीके से Amit Shah की तस्वीरें लगाई गई हैं। तमाम नेता जो है वो यहाँ पहुँच रहे हैं, क्योंकि केंद्रीय गृह मंत्री हैं तो उनके प्रोटोकॉल के तहत तमाम सुरक्षा जो है वो भी बढ़ा दी गई है। बताते चले कि जिस तरीके से आज एक तरफ mahagathbandhan की रैली है तो दूसरी तरफ BJP का शक्ति प्रदर्शन Patna में देखने को। अब जब गृह मंत्री Amit Shah बिहार आएंगे तो कई जगहों पर जाने वाले हैं। शुरुआत उनकी लौरिया से होने वाली है और फिर राजधानी Patna के अलग-अलग जगहों पर Amit Shah पहुंचेंगे। और बताते चले कि सबसे पहले Patna में एयरपोर्ट के बाद सीधा वो Bapu Sabhagar आएंगे, जहां पर स्वामी सहजानंद सरस्वती की जयंती मनाई जाएगी। उसके बाद की तस्वीरें अगर आपको बताएं तो सीधा तख्त श्री हरमिंदर साहिब जाएंगे, यानी कि Patna सिटी गुरुद्वारा। और आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से Bapu Sabhagar में तमाम जो बैनर पोस्टर हैं वो लगा दिए गए हैं। कमल की जो देख सकते हैं आकृति जो बनाई गई है BJP के झंडे की, वो भी आपको नज़र आ रही है। तमाम डॉग स्क्वाड भी है, तमाम चीज़ें जो हैं वो दुरुस्त कर दी गई हैं, क्योंकि केंद्रीय गृह मंत्री हैं, साथ ही साथ सहकारिता मंत्री भी हैं देश के। और ऐसे में लगातार जब 2024 में लोकसभा चुनाव है तो उससे पहले ही की जो तैयारियां हैं वो देखने को मिल रही हैं। तमाम जगहों पर आप देख सकते हैं किस तरीके से लिखा हुआ है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर बनाई गई है और लिखा है, यह भारत देश किसी राजनीतिक पार्टी, राजा या फिर सरकार द्वारा नहीं बना, भारत के यह देश किसान और श्रमिकों की देन है। यानी कि साफ कहा जा रहा है कि भारत जो है, जो देश की बात हो रही है वो केवल किसानों की देन है। और साथ ही साथ तमाम जगहों पर किसान से संबंधित तमाम चीज़ें लिखी गई हैं, सॉइल हेल्थ की तस्वीरें बनाई गई हैं। यानी कि साफ है कि Amit Shah जब आज बिहार आएंगे तो खूब गरजेंगे महागठबंधन की सरकार पर, क्योंकि नई सरकार बनी है बिहार में जिसके मुखिया खुद nitish kumar हैं और इस गठबंधन में राजद भी है और तमाम सात पार्टियां हैं जिसके साथ कांग्रेस भी है। और आज जो आपको तस्वीरें नज़र आएंगी पूर्णिया से, पूर्णिया में भी एक महारैली की जा रही है जहां बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar होंगे। आपको तमाम तस्वीरें दिखा रहे हैं किस तरीके से ये Bapu Sabhagar की तस्वीरें हैं। लगातार जो लोग हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। तमाम तस्वीरों को आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से Vivek Thakur भी हैं, उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि किस तरीके से जो तैयारियां हैं वो की जा रही हैं। लगातार जो Bapu Sabhagar की तस्वीरें हैं, केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah आने वाले हैं, उससे पहले की तस्वीरें हैं। Vivek Thakur हैं सांसद। सर, Amit Shah आने वाले हैं, दूसरी तरफ आज पूर्णिया में महारैली है, क्या लग रहा है कि कोई किसके में भीड़ ज़्यादा होगी, क्योंकि एक तरफ वो कह रहे हैं कि इतनी भीड़ होगी कि लोग देखते रह जाएंगे।
देखिए, सभा नहीं है, एक एकत्रीकरण है, सीधा संवाद का कार्यक्रम।
जी। जी।
सभा वाल्मीकि नगर लौरिया में और महागठबंधन अपना पूर्णिया में कर रहा है।
जी। जी।
ये किसान प्रतिनिधियों के साथ एक सीधा संवाद का कार्यक्रम है।
जी। साफ कह रहे हैं जदयू के एमएलसी हैं कि क्या आने वाले समय में आज ही याद आ रहा है Amit Shah को बिहार आना, इससे पहले Amit Shah बिहार नहीं आ सकते थे, जब महागठबंधन की सरकार आई है तब लगातार आ रहे हैं।
अब देखिए, अब अज्ञानियों की भीड़ है, कितना ज्ञान दीजिएगा, थोड़ा उनको अध्ययन उध्ययन करना चाहिए, कब कब आना हुआ है, कब कब नहीं आना हुआ है।
जी। हम्म।
शपथ दिलाने भी nitish kumar को गृहमंत्री ही जी आए थे, तो जब भाजपा के साथ थे, फिर छड़पा छड़पी किए हैं तो उस कार्यक्रम में एक दूसरे रूप में आना पड़ा है।
जी।
जब गठबंधन तोड़े उसके भी तीन दिन पहले यहाँ पर उनकी सभा हुई थी।
जी।
तो ये सब फालतू का बेबुनियादी बात सब लोग कुछ ना कुछ करते रहता है। अब कल जिस तरह से उनके एक मंत्री जो हैं हमारे फौजियों के बारे में बोले, उसके पहले शिक्षा मंत्री हैं तो वो राम जी के बारे में कुछ बोले।
जी।
तो दिशाविहीन सरकार का सोचविहीन प्रतिनिधियों की भीड़ है, इसलिए बहुत ज़्यादा उम्मीद मत करिए कि कोई सार्थक बात करने वाला जमात है।
एक आखिरी सवाल है सर कि क्या लग रहा है बिहार में जिस तरीके से महागठबंधन की सरकार बनी है स्थिर रहेगी, क्योंकि तेजस्वी और nitish kumar में लगातार तकरार देखने को मिल रहा है?
बिहार एक दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति से गुजर रहा है।
जी।
बिहार संपूर्ण विकल्प की ओर बढ़ रहा है और विकल्प का झलक 24 में भी मिलेगा, जब प्रधानमंत्री को बिहार की जनता जैसे 14 और 19 में प्रचंड बहुमत के साथ दिल्ली में बैठाई, फिर 24 में बैठाएगी और 25 में पुनः भाजपा की सरकार का यहाँ पर गठन होने जा रहा है।
जी। बिहार में तय होगा। देखिए, साफ कह रहे हैं Vivek Thakur की 24 और 25 में नजर आ जाएगा कि क्या होने वाला है। देश में 24 में BJP को केंद्र में बैठाएगी और वहीं 25 में बिहार में BJP की सरकार बनेगी। हम आप तमाम तस्वीरों के साथ आपको छोड़ते जा रहे हैं। इस Bapu Sabhagar की तस्वीरें हैं और यहाँ जब आज सभा होगी तो किस तरीके से Amit Shah गूंजते हैं वो देखना काफ़ी अहम होगा। फिलहाल खबर में सिर्फ इतना ही। आप हमारे साथ बने रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।